Hi everyone, my name is Shivansh Bhasin. Welcome back to this channel. So I know guys, मैं बहुत टाइम से इनएक्टिव था यूट्यूब चैनल के अंदर एंड because मैंने अपना खुद का एक स्टार्टअप इनिशिएट करा है जिसमें मैं थोड़ा बहुत बिजी हो गया था, बट वो भी एक स्टेबल पेस के अंदर, एक रनिंग पेस के अंदर आ चुका है। तो I thought मैं दोबारा एक्टिव होता हूँ स्टॉक मार्केट के अंदर और मैं खुद भी अपनी पर्सनल ट्रेडिंग कर रहा था, swing trading and short term trading कर रहा था। सो मैंने सोचा कि मैंने जिस तरीके से स्टडी करा है फंडामेंटल प्लस टेक्निकल के बेसिस पे कुछ स्टॉक्स जो फाइंड आउट करता था वो सारी चीज़ें मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँ। सो, इसके साथ ही मैं अब एक नई चीज़ भी लेकर आ रहा हूँ जिसमें मैं पर्टिकुलर स्टॉक की एक पर्टिकुलर डिटेल्ड वीडियो बनाऊंगा जिसमें मैं फंडामेंटल्स टेक्निकल्स दोनों कवर करूंगा। फंडामेंटल्स के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि कौन कॉल्स कैसे पढ़ना चाहिए, उसके बेसिस पे कैसे डिसीजन लिया जा सकता है, ratios, PE ratios, everything about the company आप लोगों को बताई जाएगी। इसके अलावा टेक्निकल्स के साथ हम लोग क्लब करके क्या करेंगे कि पर्टिकुलर लेवल्स फाइंड करेंगे जो कि बेस्ट होंगे उस लेवल पे बाय करने के लिए for this particular stock for a long term period के लिए। सो, मैं वो वीडियोस भी जल्दी बनाने वाला हूँ, बट आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि कल की मार्केट ट्रेडिंग सेशन पे हम लोग क्या कर सकते हैं, Nifty बैंक Nifty का क्या सिनेरियो रह सकता है, कौन से स्टॉक्स हैं जो अच्छा परफॉर्मेंस दिखा सकते हैं। तो चलते हैं अपने सीधा ट्रेडिंग सेटअप की तरफ और मैं आपसे वही मिलता हूँ। ओके, सो हम लोग अपने ट्रेडिंग सेटअप की तरफ आ चुके हैं। सबसे पहले हम लोग स्टडी करते हैं Nifty के चार्ट को। सो, अभी मैंने टू आवर्स का टाइम फ्रेम ओपन करा हुआ है एंड इस पे हम लोग क्लियरली देख पा रहे हैं कि मार्केट एक हायर हाई हायर लो की फॉर्मेशन पे ट्रेड कर रहा है। रिसेंटली अभी अगर आप लोग चेक करेंगे तो ऑलमोस्ट हजार रुपए की फॉल हमें देखने को मिली थी Nifty के अंदर फ्रॉम this top जो कि था twenty two thousand seven eighty के आसपास का एंड लो था twenty one thousand seven eighty के आसपास तक का। ऑलमोस्ट हजार रुपए की पॉइंट की फॉल आई थी एंड हमें बहुत अच्छी रिकवरी देखने को मिली। इसके अलावा अगर आप यहाँ चेक कर सकते हैं कि एक डबल टॉप फॉर्मेशन हम लोगों को इस लेवल पे देखने को मिला था एंड एग्जैक्टली इसी लेवल को टेस्ट करा था इसने येस्टरडे सेशन पे एंड उसके बाद हम लोगों को फॉल देखने को मिली लास्ट आवर के अंदर। ठीक है, अब क्या ये फॉल दोबारा कंटिन्यू हो सकती है, क्या आपने ये प्रीवियस लेवल्स तक दोबारा जा सकता है? आप देख सकते हैं ये लेवल बहुत स्ट्रांग होल्ड कर रहा है। मल्टीपल हम लोगों को यहाँ सपोर्ट्स देखने को मिले, उससे पहले यही पर्टिकुलर सपोर्ट इसके लिए रेजिस्टेंस हुआ करता था। ठीक है, एंड ये अभी अच्छा सपोर्ट मेंटेन कर रहा है। अब यहाँ पर हम एक चीज स्टडी कर सकते हैं कि मार्केट बहुत इजी वे पे ऊपर गई है और इस लेवल को टेस्ट करा। ये नहीं कि एक बहुत बड़ी मूवमेंट के साथ दो तीन कैंडल्स के साथ इसने एक मोमेंटम को टेस्ट करके अपने प्रीवियस डबल टॉप पैटर्न पे जाके इसने टेस्ट करा है। अब बहुत अच्छे और इजी वे पे टेस्ट करा है, that means कि ये लेवल के ब्रेकआउट होने के चांसेस हायर है। अब हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर हम देख सकते हैं कि एक अच्छा पुल बैक हम लोगों को इस लेवल से देखने को मिला था and after a very good pull back इस लेवल से एक रिजेक्शन मिला और रिजेक्शन भी इसीलिए मिला because यहाँ पर एक डबल टॉप फॉर्मेशन था तो थोड़ा बहुत फियर आता और एक्सपायरी भी थी एंड उसकी वजह से लगता था कि यहाँ पर एक शॉर्ट पोजीशंस बना सकते हैं, आप थोड़े बहुत प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं।
But now I personally think कि यहाँ से एक पुल बैक डेफिनेटली आ सकता है। सो, हम क्या करते हैं, इस पर्टिकुलर लो और इस टॉप पे एक फिबोनाची को ड्रॉ करते हैं। आप यहाँ चेक कर सकते हैं, मैं एक फिबोनाची को ड्रॉ कर रहा हूँ एंड एग्जैक्टली इस फिबोनाची पे आप देख सकते हैं 50 और 61% पे एक रेंज बना देते हैं, ठीक है, एंड फिबोनाची को डिलीट कर देते हैं। ओके, सो यहाँ पर आप क्लियरली चेक कर सकते हैं कि एग्जैक्टली इस मोमेंटम से आने के बाद इसी लेवल पे इसने टेस्ट करा एंड मोस्ट प्रोबेबली यहाँ से हमें एक बाउंस बैक कल के ट्रेडिंग सेशन पे देखने को मिल सकता है। अगर बाय चांस बाउंस बैक नहीं आता तो इसी रेंज के अंदर ये थोड़ा बहुत कंसोलिडेट कर सकता है एंड आफ्टर that हम लोग एक बाउंस बैक देख सकते हैं। अगर यहाँ से एक मोमेंटम आना स्टार्ट होता है तो मोस्ट प्रोबेबली यहाँ पर एक ब्रेकआउट भी आ सकता है, because आप देख सकते हैं एक head and shoulder type of formation create हो जाएगा यहाँ पे, और उसका अगर ब्रेकआउट आता है तो ये जो ट्रेंड लाइन चल रही है higher highs and higher lows की, वहां तक मोस्ट प्रोबेबली ये टेस्ट कर सकता है। ऑलमोस्ट 22,900 950 तक भी ये इजीली जा सकता है। सो मेक श्योर आप इसको वॉच करके जरूर रखें। बट अगर ये इस लेवल को ब्रेक करके नीचे जाना स्टार्ट करता है, we will not take a short position, because उसके बाद वो सेटअप चेंज होगा, वो हमें एग्जामिन करना पड़ेगा एंड उसके बाद ही हम लोग शॉर्ट पोजीशन ले सकते हैं, ठीक है। सो ये चीज को याद रखना, अगर फॉल आता है तो उस फॉल में पार्ट मत लेना, आप लोग पार्ट तभी लेना जब यहाँ से एक रिकवरी या मोमेंटम हमें शॉर्टर टाइम फ्रेम के अंदर देखने को मिल सकती है। अब बात करते हैं एक बार बैंक Nifty के चार्ट की। सो बैंक Nifty का चार्ट हम लोगों ने ओपन कर दिया है एंड यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हैं कि यहाँ पर भी एक higher high higher low formation चल रहा था एंड जो रेजिस्टेंस की ट्रेंड लाइन थी एग्जैक्टली उसको इसने टेस्ट करा एंड आफ्टर that हम लोगों को एक सेलिंग प्रेशर देखने को मिला। सो आप क्लियरली एक चीज तो समझ सकते हैं, ये जो सेलिंग प्रेशर आया था because of the trend line, because of the minor minute resistance की वजह से आया था। ज्यादा कुछ ऐसा नहीं था कि एक पैनिक सेलिंग आ गई थी, बट एक सिंपल प्रॉफिट बुकिंग सिनेरियो था, ठीक है। अब हमें इस चीज में क्या करना चाहिए, आप देख सकते हैं कि एक प्रीवियस स्विंग हाई हुआ करता था जिसका ब्रेकआउट देने की कोशिश करी थी बट वो स्टेबल नहीं हो पाया एंड हम लोगों ने एक ब्रेकडाउन देखा। After that it test this particular support line and उसके बाद हमने एक अच्छी मोमेंटम होते हुए देखने को मिली है। अब यहाँ पर हम क्या सिनेरियो फुलफिल कर सकते हैं, आप क्लियरली देख सकते हैं ये भी एक higher high and higher low formation create कर रहा है। Simple what we do is we create Fibonacci and इस फिबोनाची के अंदर भी हम लोग एक रेंज क्रिएट कर देते हैं and that is this particular range. अभी अगर हम इसको डिलीट करते हैं तो मोस्ट प्रोबेबली अगर वो इस रेंज के अंदर आता है तो जो इसका ये प्रीवियस लेवल था जिससे हम लोगों को एक फॉल देखने को मिली थी इस लेवल की, आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। इस पर्टिकुलर लेवल को ये टेस्ट कर सकता है, that is 49,000 को ये एक बार ये टेस्ट कर सकता है एंड उसके आसपास आ सकता है एंड उसके बाद एक मोमेंटम हमें ऊपर की तरफ दोबारा देखने को मिल सकता है, ठीक है। सो मेक श्योर करिएगा अगर यहाँ पर हम लोगों को एक रिजेक्शन देखने को मिलता है ना लोअर टाइम फ्रेम के अंदर या एक बुलिश पैटर्न देखने को मिलता है तो definitely we can go long there, but otherwise अगर सेलिंग आता है तो सेलिंग में पार्टिसिपेट बिल्कुल मत करना because bank sector अभी भी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है एंड, uh, हमें लगता है कि उस पर अच्छे मोमेंटम अभी भी कैप्चर्स हो सकते हैं, ठीक है। सो बाय ऑन डिप्स की सलाह डेफिनेटली रहेगी।
बट शॉर्ट करने की सलाह अभी मार्केट हमें नहीं दे रहा है, ठीक है। सो अब बात करते हैं कुछ पर्टिकुलर स्टॉक्स की। तो सबसे पहला स्टॉक जो मैं आप लोगों के सामने लेकर आना चाहता हूं that is HFCL। Let's open its weekly time frame first of all. Yeah, so let's open a monthly time frame, ठीक है। तो मैं इंट्राडे के लिए, I know आप लोगों को ऑलरेडी पता होगा, मैं इंट्राडे के लिए स्टॉक्स नहीं देता, मैं as a short term basis के लिए देता हूं, बट वो इंट्राडे के अंदर भी परफॉर्मेंस दे देते हैं। सो मेक श्योर आप वॉच जरूर करके चलिएगा, ठीक है। आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं ऑलमोस्ट 2002 से ये लेवल था जिस लेवल के ऊपर ये नहीं गया था, and almost 2021 June, that is 19 साल के बाद, 19 साल के बाद जाके इसने एक ब्रेकआउट दिया, एंड ब्रेकआउट देने के बाद 3 साल तक एक ही रेंज के अंदर ये मेंटेन रहा। It created a very good flag and pole pattern. After that it gave a very good breakout. Breakout देने के बाद let me just show you on the Fibonacci side, ये रहा बॉटम, ये रहा टॉप, 61% को टेस्ट करा है, अब वहां पर एक मोमेंटम आना शुरू हो गई है और ये इस रेंज के ऊपर जाके सस्टेन कर रहा है। फ्लैग एंड पोल का ब्रेकआउट दिया, रिटेस्ट करा, मोमेंटम देना स्टार्ट कर रहा है। I personally think ये अभी 100 रुपए का लेवल क्रॉस कर रहा है, तो बढ़िया स्टॉक है, आप अपने पोर्टफोलियो पर रख सकते हैं, एज अ स्विंग ट्रेड रख सकते हैं। 125 यानी कि यहाँ से 25% की मूवमेंट हम लोग डेफिनेटली एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं अकॉर्डिंग टू द पैटर्न्स जो हम लोगों को देखने को मिल रहा है। बट अगर हम लोग मंथली टाइम फ्रेम पे फ्लैग एंड पोल पैटर्न को स्टडी करें तो यहाँ से मोस्ट प्रोबेबली 160 170 के लेवल्स भी ये दिखा सकता है। सो ये मेक श्योर अपने पोर्टफोलियो पे इसे जरूर रख सकते हैं। कल अगर आपको लगता है कि 100 के ऊपर ये ट्रेड करना स्टार्ट कर रहा है और पॉज ले रहा है, उसके ऊपर सस्टेन कर रहा है, आप डेफिनेटली एक buying position with some short quantities बना जरूर सकते हैं, ठीक है। सो एक बार आप इसे जरूर चेक करिएगा, बट अपनी एनालिसिस चेक करिएगा तो उसके बाद ही ट्रेड लीजिएगा, ठीक है। अब बात करते हैं अपने सेकंड स्टॉक की। सो हमारा दूसरा स्टॉक है TIRUMALAI केमिकल्स। TIRUMALAI केमिकल्स पे आप देख सकते हैं कि after a very good fall जो हम लोगों को 2018 में देखने को मिली थी, जिसकी एंडिंग मार्च 2020 पे, 2 साल के बाद हम लोगों को उसका बॉटम आउट होते हुए देखने को मिला था। After that a very good recovery हम लोगों ने एक साल के अंदर ही देख ली थी, एंड उसके बाद ये कंसोलिडेशन जोन में चला गया था। After a very good consolidation zone इसने एक flag and pole pattern create करा, जिसका एक बहुत बढ़िया हम लोगों को ब्रेकआउट देखने को मिला। After a very good breakout आप यहाँ चेक कर सकते हैं, ये जो पर्टिकुलर हाइस थे उस हाइस के ऊपर closing the. After a very good closing it came for a retest, sustain, यहाँ पर हमें मोमेंटम देखने को मिला, and after finally it gave a very good breakout. इसके अलावा हम लोगों ने यहाँ पर एक वॉल्यूम प्रोफाइल इंडिकेटर का भी इस्तेमाल कर रखा है। इस वॉल्यूम प्रोफाइल इंडिकेटर्स में बताता है कि कितनी बाइंग एंड कितनी सेलिंग हम लोगों को देखने को मिल रही है, कहाँ मेजर रेजिस्टेंस हर्डल्स देखने को मिल सकते हैं। सो ये जो आप ब्लू कलर की लाइन यहाँ पर देख पा रहे हो, ये ब्लू कलर की लाइन के ऊपर भी जाके इसने क्लोज कर दिया 260, 265 के ऊपर। I personally think ये पर्टिकुलर स्टॉक यहाँ से 330, 340 रुपीज तक के भी लेवल्स दिखा सकता है अगर इस लेवल का ब्रेकआउट सस्टेन करता है। सो डेफिनेटली पहला था HFCL जो कि एक फ्लैग एंड पोल का बुलिश पैटर्न का ब्रेकआउट दे चुका है। इसके अलावा है TIRUMALAI केमिकल्स। अब बात करते हैं अपने थर्ड एंड लास्ट स्टॉक की।
सो हमारा गाइस थर्ड स्टॉक और लास्ट स्टॉक है RATNAMANI मेटल्स एंड ट्यूब्स। ये अभी ट्रेड कर रहा है ऑलमोस्ट अराउंड 3160 रुपीज के लेवल के आसपास। आई नो ये थोड़ा सा हाई प्राइस के अंदर ट्रेड कर रहा है, बट हाई प्राइस की तरफ मत जाइएगा। अगर आप कम क्वांटिटी भी लेते हैं तो, बट इसमें जो मोमेंटम आती है वो कम स्टॉक्स के बराबर बहुत ज़्यादा भी आती है। तो अगर आपके पास कम क्वांटिटी भी होगी तो आपको अच्छे रिटर्न्स ये दे सकता है। सो मेक श्योर करिए आप मोमेंटम की तरफ जाइए और ना कि ये देखकर कि प्राइस अगर हैवी है तो मैं नहीं लेता, ठीक है। श्योरिटी अगर इस पे ज़्यादा है तो हमें फोकस इसी पे करना चाहिए, चाहे क्वांटिटी हमें कम देखने को मिले। तो यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं, मैं आपको यहाँ पर शो करके दिखाता हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल एक बहुत अच्छा यहाँ पर ना क्रॉस ओवर हम लोगों को देखने को मिला था ऑलमोस्ट जून 2020 के आसपास, as you can see it here इस लेवल पे। आफ्टर दैट ये हमेशा इस पर्टिकुलर ब्लू कलर की लाइन आप देख सकते हैं, इस ब्लू कलर की लाइन दैट इज 15, uh, EMA, 15 EMA के ऊपर ही ट्रेड करते रहा, करते रहा, करते रहा and after that it break down, it, uh, take a very good support at 50 EMA, ठीक है। और जब भी 50 EMA को आप कोई भी मल्टीपल स्टॉक्स को स्टडी करिएगा, जब भी 15 के नीचे ब्रेक करता है तो 50 को भी ब्रेक करता है एंड आफ्टर दैट एक बड़ी रिकवरी आती है और जैसे ही वो 50 EMA के ऊपर जाके 15 को ब्रेक करती है तो वहां से एक रैली दोबारा स्टार्ट हो जाती है। Again same thing happened here, यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं इसने प्रीवियस एक बहुत बढ़िया मोमेंटम दिया था, उस मोमेंटम को इसने इजीली कैप्चर करा, प्रीवियस स्विंग लो को ब्रेक नहीं करा, इसने 50 एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज का ब्रेक डाउन करा, बट नेक्स्ट कैंडल ही उसके ऊपर जाके क्लोज हो गई। आफ्टर दैट, आफ्टर दैट आप यहाँ देख सकते हैं लास्ट वीक इसने इस 15 EMA के ऊपर भी बढ़िया क्लोजिंग दी है। अब यहाँ पर बाय ऑन डिप्स भी सलाह बना सकते हैं, इसके अलावा एक बड़ी मोमेंटम भी आप कैप्चर कर सकते हैं बिकॉज स्टॉक ऑलरेडी अच्छे अप ट्रेंड के अंदर चल रहा है, तो बाइंग अपॉर्चुनिटी इसके अंदर डेफिनेटली देखने को मिल सकती है। जो भी प्रीवियस हाई है मैं डेफिनेटली लॉन्ग टर्म पे इसका ही टारगेट मान के चल रहा हूँ कि 3900, 4000 रुपीज के लेवल ये इजीली दिखा सकता है। तो मेक श्योर अगर आपने इसे बाय नहीं करा तो अगर बाय ऑन डिप्स की सलाह भी मिलती है तो आप कम कम क्वांटिटी करते करते इस पे ऐड ऑन कर सकते हैं। स्टॉक अच्छा है, कंपनी अच्छी है, इस पे आपको बढ़िया रिजल्ट्स मिल सकते हैं। सो, आज के लिए यही तीन स्टॉक्स थे। आई होप आप लोगों को पसंद आया होगा। Make sure to subscribe to this channel, जिसमें मैं और ऐसी वीडियोस लेकर आने वाला हूँ जिसमें मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे स्टॉक्स को स्टडी करना है, क्या फंडामेंटल्स देखने हैं, कैसे टेक्निकल्स देखने हैं एंड उसके बेसिस पे कौन से स्टॉक्स आप लॉन्ग टर्म अपने पोर्टफोलियो के लिए ऐड कर सकते हैं या एज अ स्विंग ट्रेडिंग भी 2 हफ्ते के लिए, 3 हफ्ते के लिए ऐड कर सकते हैं जो आपको अच्छे रिटर्न्स दे सकते हैं। So make sure to like this video and subscribe to our channel. Have a very good day guys, मैं आपसे कल मिलता हूँ।